कन्नोज में जीटी रोन हाईवे पर ग्राम खिलोई के पास ट्रट और स्लीपर बस के बीच आमने सामने जबरदस्ट भिड़न्थ हो गई डखकर लगते ही दोनों गाड़ियों में आग लग गई कुछी देर में दोनों गाड़ियां धूदू कर जलने लगी और आग का गोला बन गई हासे में स्लीपर कोच बस में सवार कई आत्रियों की आग में जलकर मौत होने के आशंका जदाए गई है अलाकि अधिकारी अभी ये नहीं बता रहे हैं कि कितनी मौते इस बसाथ से हुई है कन्नोजिली के छिबरा मौग कोतवाली छेत्व के प्रेमपूर चवकी के करीब घिलोई गाउं के पास डबल टेकर बस और ट्रक की भीसल भिडंत में दो वहनों में आग लगने से हड़कंप मच गया देखते ही देखते बस और ट्रक काफी देर तक जलते रहे स्लीपर कोच बस फरुखाबास से छिबरा मोह होते हुए जैपूर जा रही थी ट्रक बेवर से कानपूर की और जा रहा था हाथसा देर रात करीब आठ पच कर तीस मिनट पर हुआ मौके पर भारी भीड जुट गई हाथसे का अनुमान इसी से लगाय जा सकता है कि स्लीपर कोच बस में फसे यात्रियों को निकलने तक का मौका नहीं मिल सका लोगों के मुताबिक बस के अंदर 60 से 70 सवारियां मौजूद थी जिन में से बमुश्किल से एक दरजन सवारी ही किसी तरह निकल सकी मौके पर पहुँचे जिलादकारी रविंद कुमान ने बताया कि किस घाईलों को चिपरामौ के सवारिया अस्पताल भीजा जा चुका है इस भिशर हाथ से का अंदाजा आप सोयम खुद लगा सकते हैं क्योंकि इस पर देश के प्रधानमंत्रिन रिंद मोदी ने ट्वीट करके इस हाथ से में मरने वाले लोगों को चुश्रा धांजली दी कहां से कहां जा रहे था अब कितने लोग सबारी थी बस में कितने लोग वरेश्की को या जा सका कितने लोग निकाला जा सका बस से करें पंदर भी सब्सक्राइब निकले होंगे मस्किन से एक दम से लगके पूरे में हाग वह तो मैंने अचानल सीसा पोड़के तुदा हो मैं तो अपने बच्चे भी भी बढ़े कि में चल गया मैं भी कहां के रहने वाले हैं कुतू को मामला है गुलाइया का यह गुलाइया चिवरामू से थोड़ा आंगे पड़ती है चोकी नभी गंच पड़ती है यहां पर बस में आग लग गई जिसमें जो है पचास से साथ लोग गंबी रूप से जल गए हैं जो कि बस के अंदर ही हैं यह बस जो है फरकावास से चलती परकावास से चिवरामू चिवरामू से जैपूर लगवग अभी तक साथ पचास साथ लोग जले हुए हैं जो अंदर ही बस में हैं बिल्कुल ही जल गए हैं गाइल पांच यह लोग थे जिनको निकाला गया वह उपचार के लिए सवसया सेयुक्त चिकिस्ताले में गए हमारी मामा की लड़ी पहन और दो बच्चे जैपूर जा रहे थे और मालम बढ़ा हर्था ही इस तरह हुआ तो वह लोग आगे दौले देखा वह बच्चा तो पिस दरीगे से लगए उसका कि लोग साहता से यह तक रचक पहुशा गएंगे और वह बहन नूरी इसका नाव कि लान बेचा हुआ है जाप्धी करदा। को अनुसरी जैपूर कारते है जैपूर का मिया वॹफल कृटा的 इस ऐसरो बहति बिच्चे पाई मुंड़ा ने अस थे ना में बानजी एक आपनजा थो आगे एपने स by लोग लिए उस पे दिकार का है कि आण है वांजी का भाट साल का पैना गे पिर दौर सुख़ नाम नहीं है फिर हमने डीम साफ से शिका पर बांजी पारी भाया है पूरा प्रशासन की तरफ से और हम सब लोग अलर्ट हैं लगे हुए हैं जो चोटिल हैं गायल हैं उनके पूरी तरह से इलाज की विवस्था की जा रही है जो बाकियों और गटना की जाच कराते हुए जो संभव सरकार की तरफ से प्रयास होगा वो सब के लिए साहतार्थ किया जाएगा सबसे पहले तो इश्व से प्राथ ना करती हूँ कि जादा से जादा लोग उसमें से बच कर निकलें और उनको वोस्वास थिलाब करें यही आज के दिन इस समय पर केवल कहने जैसी बात है बाकि तो समय पर सब आते हैं यह गिलोई गिलोई के पास पड़ता है हमारे बार् हम लोगों को जो संख्यावी तक मिल पाई है वो छिबरा मौफ और गोर्साहगं से ही मिल पाई है जो सूचना एक अकरती थी कि फरुखाबाद किये बस थी फरुखाबाद में कोई यातरी नहीं करें तो जैसे जैसा हम लोगों को अफडेट मिलना है वो हम आपको है अब वरेसिक टीम बलाई गई है और सबसे प्रथाव वही तो प्रविश्टर के और सारी स्क्राइब देखें झाल से झाल सीर लोगों कोई प्रविश्टर करवें